नमस्कार दोस्तों, अपने चैनल smart point knowledge में आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि आप SBI credit card को फर्स्ट टाइम कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और SBI card application को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आपका एप्लीकेशन इंस्टॉल होगा, आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपका जो भी एप्लीकेशन का इंटरफेस है कुछ इस प्रकार का आपको शो होने लगेगा। तो आपको साइन अप का ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही साइन अप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपको अपना कार्ड नंबर फिल करना है। जैसे ही आप अपना कार्ड नंबर फिल करते हैं तो आपको नीचे सीवीवी तीन अंकों का होता है, वो आपको कार्ड के पीछे वो फिल कर लेना है। और उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और आगे बढ़ना है। और तो आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो भी होगा आपका, उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाता है। तो ओटीपी को आप फिल करेंगे। जैसे ही आप ओटीपी फिल करेंगे, कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आगे इस प्रकार के पेज पर आप पहुंच जाएंगे। तो आपको एक यूज़र नेम बना लेना है। जैसे ही यूज़र नेम आप क्रिएट कर लेंगे, नीचे आपको पासवर्ड क्रिएट कर लेना है और कंफर्म में वही पासवर्ड आपको फिर से क्रिएट कर लेना है। जैसे ही पासवर्ड आपका क्रिएट हो जाता है, अपडेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही अपडेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, टेक मी टू लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो आपको इस प्रकार का पेज कुछ नज़र आएगा। तो आपको अपना जो भी यूज़र नेम बनाया है वो आपको फिल करना है और आगे बढ़ना है। तो आपको पासवर्ड का एक ऑप्शन आ जाएगा, पासवर्ड आपको फिल कर लेना है, अलाउ कर देना है। तो जैसे ही पासवर्ड आप फिल करेंगे तो आप कुछ इस प्रकार का पेज लोडिंग लेने के बाद ओपन होगा। तो आपको अपनी जो भी सिम है, जो रजिस्टर्ड सिम है, वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है। तो जैसे ही आप सिम सेलेक्ट करेंगे तो और कंटिन्यू के बटन पर प्रेस करेंगे तो आपको वेरिफिकेशन आपका होगा एसएमएस के द्वारा। जैसे ही आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट होता है तो आपके सामने बैनर शो होने लगेगा, वेरिफिकेशन कंप्लीट। उसके बाद डिवाइस जो आपकी ट्रस्टेड है कि नहीं है, तो उस पर एक छः अंकों का ओटीपी सेंड किया जाता है मोबाइल नंबर पर, जो भी मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड होता है उस पर। जैसे ही आप ओटीपी फिल करेंगे, लिंक डिवाइस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लिंक डिवाइस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक mpin create करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो लॉगिन के समय आपको यूज़ में लिया जाएगा। तो सबसे पहले आपको एक चार अंकों का mpin create कर लेना है। तो जैसे ही आप mpin create कर लेंगे, नीचे भी वही mpin आपको क्रिएट कर लेना है सेम।
और कंटिन्यू के बटन पर प्रेस करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू के बटन पर प्रेस करेंगे उसके बाद आपको mpin has been set का एक पॉपअप आएगा, ओके करेंगे और ओके करने के बाद आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। जो बॉक्स है आपको उसको चेक मार्क करना है और नीचे एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे आपको फिंगरप्रिंट अनेबल करने का एक ऑप्शन आएगा। अनेबल टच आईडी पर क्लिक करेंगे, फिंगर अटैच करेंगे, ओके करेंगे तो आपका फिंगरप्रिंट अपडेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार आप लॉगिन कर सकते हैं और एक्टिवेशन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और सभी दोस्तों में शेयर करें और इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ना करना ना भूलें। थैंक.